फिलहाल फ्रेंड्स, अभ्यर्थियों की बस यही मांग है कि नॉर्मलाइजेशन नहीं होना चाहिए। अगर आप फेसबुक यूज करते हैं, टेलीग्राम यूज करते हैं या फिर आप ट्विटर पर हैं, कहीं पर भी आप जाएंगे तो आपको हर जगह बस एक ही बात दिखाई देगी और वो ये है कि Uppsc_no_normalisation, यानी कि जो नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया है ये नहीं होनी चाहिए, मानकीकरण बिल्कुल नहीं होना चाहिए और परीक्षा एक ही दिन में कराई जानी चाहिए। इस मांग को लेकर बहुत बड़ी संख्या में जो अभ्यर्थी हैं फिलहाल आयोग पर रात में भी प्रदर्शन कर रहे हैं। और फिलहाल उनकी एक मांग ये भी है कि रात में बहुत सारे छात्र छात्राएं वहाँ पर, अ, रात में अपनी बात रखने के लिए रुके हुए हैं, तो उनके लिए पैसे की ज़रूरत नहीं है। अगर कोई उनको भोजन और शेल्टर यानी कि अगर कंबल वगैरह पहुंचा सके तो इसके लिए उन्होंने अपनी बात रखी है और पैसे बिल्कुल नहीं चाहिए। उनको ये डिमांड है कि हमें थोड़ी बहुत सुविधा अगर कोई दे सकता है। विशेष तौर से उन्होंने अपील की है सभी कोचिंग संचालकों से कि जो कोचिंग संचालक हैं वो चाहें तो उनकी काफ़ी हेल्प कर सकते हैं। सोशल मीडिया पर उनको बड़ा समर्थन भी मिल रहा है। अगर आप ट्रेंडिंग में देखेंगे तो फ़िलहाल ये आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ट्रेंडिंग में जो स्थिति बन रही है, तो फ़िलहाल अभी जो पूरा मामला है वो ट्रेंडिंग में है। और एक्सप्लोर पर आप क्लिक करिए, ट्रेंडिंग में आइए तो आप देख सकते हैं कि फ़िलहाल ये मामला जो है दूसरे नंबर पर है, लेकिन पॉलिटिक्स में अगर आप देखेंगे तो पहले नंबर पर ट्रेंड कर रहा है ये। यहाँ देखिए आप, पहले नंबर पर यहाँ पर ट्रेंड कर रहा है uppsc_no_normalisation। अब तक 2,50,000 ट्वीट्स यहाँ पर हो चुके हैं और ये बहुत बड़ी बात है। इतना बड़ा समर्थन और इतना बड़ा जन आंदोलन जो है वो शुरू हो चुका है। अभ्यर्थियों की मांग ये है कि जब तक आयोग नोटिस न जारी नहीं करेगा वो यहाँ से हटेंगे नहीं। और इसके लिए बाकायदा जो है आप देखेंगे, देखो ये किसी एक आदमी के नेतृत्व नहीं हो रहा है, छात्र वहाँ पर स्वेच्छा से पहुँचे हैं। जैसे ही आयोग ने ये नोटिस जारी की थी कि UPPSC, PCS और RRO की परीक्षा दो दिनों में और एक से अधिक शिफ्टों में कराई जाएगी, तो अभ्यर्थी जो थे उन्होंने उसी दिन तत्काल नोटिस को देखते ही अपनी बात रखनी शुरू कर दी थी कि किसी भी स्थिति में नॉर्मलाइजेशन नहीं होना चाहिए। और फिर उन्होंने अपनी बात को रखने के लिए फ़िलहाल आयोग पर आज 11 तारीख को घेराव किया है। आपने देखा कि बहुत बड़ी संख्या में जो अभ्यर्थी है वहाँ तक पहुँच चुके हैं। अगर आप यूट्यूब यूज करते हैं तो यूट्यूब पर अगर आप केवल UPPSC लिख दीजिए, आपको तमाम वीडियोज मिल जाएंगे। यहाँ पर देखिए आप, तमाम चैनल जो हैं, बस यही आज मुख्य मुद्दा है। रवीश कुमार जी, छात्रों की कोई सुनता क्यों नहीं, लोक आयोग महाआंदोलन, इसके बाद जो कुछ भी है न्यूज़ में हम देख लेते हैं। न्यूज़ सेक्शन में यहाँ पर सारी बातें बस यही हैं। आर आर परीक्षा पर हल्ला बोल, यूपीपीएससी की बड़ी टेंशन, जुटोगे तो कूटेंगे, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। तो मिला जुला कर ये जो आंदोलन है अभी रात में भी जारी है और अभ्यर्थी जो हैं वो यही डिमांड कर रहे हैं कि कुछ भी हो, जब तक आयोग नोटिस जारी नहीं करता है तब तक जो है वो आयोग पर ही डटे रहेंगे। और इसके लिए बाकायदा जो बहुत सारे छात्र हैं उन्होंने अपनी अपने स्तर से उन्होंने अपनी हर बात को रखने का प्रयास किया है और सोशल मीडिया पर भी उनको बड़ा समर्थन मिल रहा है। बहुत सारे चैनलों ने इसे कवर भी किया हुआ है। और अगर आप ट्विटर यूज करते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अंजलि कटारिया जी का भी एक ट्वीट है जो कि डीएसपी हैं। उन्होंने कहा कि मैं आठ वर्ष अभ्यर्थी रही हूँ और आपका दर्द भरी बात समझती हूँ, चाहे 2022 से ऑप्शन हटाया हो या फिर 2018 से यूपीपीएससी पैटर्न आया हो, यूपीपीएससी ने अभ्यर्थियों का तर्क माना है, इसलिए शांति और सम्मान से अपना तर्क रखें, आप अधिकारी हो। तो खैर सारी बातें अपनी जगह हैं, लेकिन फ़िलहाल जो आयोग है उसके सामने अपनी बात रखने के लिए जो अभ्यर्थी हैं वो लगातार प्रयास कर रहे हैं। और आप देखेंगे तो इससे संबंधित अभी भी जो मैटर है वो ट्रेंडिंग में है। पॉलिटिक्स के अंतर्गत ये मामला अभी फ़िलहाल ट्रेंडिंग में है और सारी बातें आपके समक्ष हैं। सोशल मीडिया पर, टेलीग्राम पर कुछ मैसेज भी चल रहे हैं, आप यहाँ देख सकते हैं। और अभ्यर्थी जो डिमांड कर रहे हैं कि पैसा नहीं व्यवस्था चाहिए, अगर कोचिंग संचालक कोई व्यवस्था दे सकते हैं तो उसका स्वागत यहाँ पर किया जाएगा। तो फिलहाल आयोग पर अभ्यर्थी अभी भी डटे हुए हैं और रात में भी उनका प्रदर्शन जारी है। यही है अब तक की अपडेट। और सोशल मीडिया में बातें जो हैं ट्रेंड कर रही हैं और बहुत बड़ी संख्या में अभ्यर्थी जो है फ़िलहाल आयोग पर अभी भी उपस्थित हैं। तो यही है अब तक की update UPPSC R O R O one day exam के बारे में। और फिलहाल सोशल मीडिया में अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है Uppsc_no_normalisation, और ये मुद्दा अभी फ़िलहाल तो भारत में ट्रेंडिंग पे नंबर वन पे है।